तर्बो वेंतिलेटर आपने किसी करकाहणी या फैक्टर की छत पर गोल गोल गोमने वाले स्टेल के टोकरी जैसे चीज जरूर देखी होगी आपकर यह क्या चीज होती है और इसका क्या क्या है यानि इसे कारखानों गिल्डिंग के अंदर वह एक मातर काम है कारखानों या बेल्डिंग के अंदर से गरम हवा को बाहर निकालना है अब सवाल यह है कि इसके पंखे लगातर ऐसे गोमते कैसे हैं इसके पिछे विग्यान का एक सर्विधित सिदानत है वह यह है कि ठंडी हवा हमेशा उपर से नीचे की तरफ जाती है वहीं गरम हवा हमेशा नीचे से उपर की तरफ जब किसी कारखान या बेल्डिंग में गरम हवा होकर उपर की तरफ उठती है तो टर्बो वेंटिलेटर के पंके उस गरम हवा आगे कारण गुमने लगते हैं और अंदर की गरम हवा तेजी से इस बावन से बाहर निकल जाती है इसके लिए किसी बिजली इत्यादी की आवशकता नहीं होती इसका प्रियोग अधिकतर विशाल सन्चनाओं जैसे कारखाने बड़ी बेल्डिंग बड़े गोदाम रेलवे स्टेशन इत्यादी में किया जाता है इसके असर से बावन के अंदर की गरम परदूशी तवा एमबदबू शिकर बाहर निकल जाती है यह पुराने वैसमाने गरम अबबा निकालने है तो बनाए जाने वाले रोशन दानों से काफी अधिक कारे शक्षम होते है अपना कीमती समय देने के लिए जन्याँ